हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि हम अपनी वेबसाइट को गूगल पे रैंक कैसे कराते हैं, गूगल को बताते कैसे हैं कि हमारी वेबसाइट बन चुकी है, अब आप इसको रैंक करिए। क्या सही तरीका है? तरीके बहुत सारे हैं गूगल पे रैंक कराने के लिए। जो सबसे सिंपल और बेस्ट तरीका है, जो कि फ्री भी है, वो हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं, जिसके बाद आप Google Search Console में अपनी वेबसाइट को इंटर करा सकते हैं, जिससे आपकी वेबसाइट की जल्दी इंडेक्सिंग होगी और वो जल्दी गूगल पे रैंक कर पाएगी। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल में समझते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इन सब वीडियोज़ को बनाने के लिए बहुत सारा एफर्ट लगता है। अगर पहली बार इस पार्ट को आप देखने आ रहे हैं तो प्लेलिस्ट में आई बटन पे लगा दूंगा, पहले आप इसके जो वीडियोज हैं जो इसके पहले आई हैं उनको आप देख लीजिए, तो आपको ये समझने में ज़्यादा हेल्प होगी। तो आना है सबसे पहले आपको wordpress डैशबोर्ड पे एज यूजुअल। यहाँ पे आने के बाद जो गूगल पे इंडेक्स कराने का या क्रॉल कराने का तरीका है, उसमें होता क्या है कि सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट का साइट मैप बनाते हैं। साइट मैप का मतलब जैसे हर एक चीज़ का एक मैप होता है, वैसे ही वेबसाइट का भी अपना एक मैप होता है जिसको हम साइट मैप बोलते हैं, जिसमें हर एक चीज़ होती है कि कितने पेजेस आपके वेबसाइट के हैं, कितने प्रोडक्ट्स हैं, कितनी मीडिया फाइल्स हैं, सब कुछ होता है। क्योंकि मैप का मतलब ही होता है कि सारी चीज़ों का डिटेल या स्ट्रक्चर्ड डिटेल। तो साइट मैप बनाने के लिए हम एक प्लगइन का यूज करने जा रहे हैं और उसी के थ्रू हम अपनी वेबसाइट को Google Search Console में इनपुट करा देंगे फ्री में। प्लगइन का नाम है, चलिए सबसे पहले प्लगइन देख लेते हैं और इसको इंस्टॉल भी कर लेते हैं। कैसे करना है, आपको आना है प्लगइन ऑप्शन में और यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है ऐड न्यू प्लगइन पे। ऐड न्यू प्लगइन पे आने के बाद यहाँ पे प्लगइन तो बहुत सारी हैं, आपको एक प्लगइन सर्च करना है रैंक मैथ, जो कि बहुत पॉपुलर है ब्लॉगर्स के लिए, ecommerce website के लिए। इसका फ्री वर्जन भी है, प्रो वर्जन भी है, लेकिन हम फ्री वर्जन से ही अपना काम कर लेंगे। प्रो लेने की कोई ज़रूरत अभी आपके लिए इस स्टेज पे बिल्कुल नहीं है। तो रैंक मैथ ये काफ़ी अच्छी है एसईओ करने के लिए। इससे आपको और आसानी होगी क्योंकि आपके जो ecommerce पेजेज हैं, वेबसाइट के पेजेज हैं, ये ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज करता रहता है, जिससे आपके पेजेज को रैंक करने में गूगल पे मदद मिलती है, आपकी वेबसाइट जल्दी रैंक करती है, इंडेक्स करती है। तो चलिए पहले इसको, ये वाला है rank math by rank math, इसको हम क्या करेंगे, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे और इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको करना है इसको एक्टिवेट। तो सबसे पहले चलिए हम इसको एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं, जिससे ये प्लगइन हमारी एक्टिवेट हो जाए। और भी प्लगइन्स आती हैं इसी सेम काम को करने के लिए, बट मैं रैंक मैथ इसलिए चूज कर रहा हूं कि आपके लिए आसान भी पड़ेगी और जो काम मुझे फ्री में चाहिए वो ये आपके लिए करके दे देगी, ठीक है ना। यहाँ पे आपका फ्री अकाउंट कनेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। आप इसकी नाउ कर दीजिए क्योंकि इस सेटअप का कोई मतलब नहीं है, हम इसको आगे कर लेंगे।
पहले प्लगइन इंस्टॉल जब आप करेंगे तो सीधा आपको इसी पेज पे ये लेके आएगा, ठीक है ना। अभी मैंने स्किप कर दिया है। अब यहाँ पे विजार्ड आ गया है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस लेवल का ये इसको चाहते हैं, इसका वर्जन इजी है, एडवांस है और कस्टम मोड भी यहाँ पे है जो कि सिर्फ प्रो में अवेलेबल है। तो आप एडवांस सिलेक्ट है, इसको ही रहने दीजिए। उसके बाद स्टार्ट विजार्ड पे ऑन कर दीजिए, जिससे ये आपकी जो प्लगइन है ये एक्टिवेट हो जाए। इजी भी आप कर सकते हैं, बट एडवांस रहने दीजिए, आपको ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे जाइए, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ये इनपुट डेटा फ्रॉम योस्ट, देखो ये जितनी भी चीज़ें पूछी जा रही हैं आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इनको कहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि योस्ट एसईओ भी बहुत अच्छा है, रैंक मैथ के जैसा है, बट हमने तो इसके पहले कोई एसईओ इंस्टॉल तो किया नहीं, कोई प्लगइन, तो कोई मतलब नहीं, उसको स्किप कर दीजिएगा आप। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद आप चाहें तो इनको थोड़ा सा इनपुट दे सकते हैं अपनी साइट का। जैसे यहाँ पे आप आएँ तो यहाँ पे आने के बाद आप लिख सकते हैं कि ये business ONSET इच क्या है, मतलब business ONSET चूंकि हमने अपना डेमो वेबसाइट का ब्रांड रखा हुआ है तो वेब शॉप है, बिजनेस टाइप क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, वेबसाइट नेम आप यहाँ पे लिख सकते हैं, वेबसाइट अल्टरनेट नेम भी इनको आप बता सकते हैं। यहाँ पे पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन नेम मीन्स अपने ब्रांड का नेम, जो मेन आपकी कंपनी है या प्रोप्राइटरशिप है उसका नेम आप यहाँ लिख सकते हैं। यहाँ पे लोगो लग जाएगा आपका आके, अगर आपने लोगो लगाया होगा अपनी वेबसाइट पे तो वो फेच कर लेगा ऑटोमेटिक यहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद आप इसको यहाँ पे जाएं तो सोशल शेयर इमेज भी है जिसका कोई मतलब नहीं है, इसको सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक कर दें। हम चाहें तो फिर से इसको स्किप कर सकते हैं क्योंकि ये हम लेटर ऑन भी कर सकते हैं, लेकिन चूंकि आपको मैं दिखा रहा हूं तो एक बार मैं इसको करके यहाँ पे बता देता हूं। उसके बाद यहाँ पे क्या है, connect your Rank Math account, ये गूगल से कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं। अभी आप इसको आगे करिए, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए, no problem. Save and continue पे क्लिक करने के बाद अब साइट मैप की बारी आई, जिसके लिए मैंने बेसिकली इसको इंस्टॉल किया है कि ये साइट मैप आपका जनरेट कर दे। तो यहाँ पे साइट मैप ऑन कर दीजिए, इमेजेस के लिए भी ऑन कर दीजिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि साइट मैप में क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए, सारी सेलेक्ट कर लीजिए अभी फिलहाल तो, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे ये पब्लिक टेक्सोनॉमीज है, ये कैटेगरीज एंड प्रोडक्ट कैटेगरीज आप दोनों ही सिलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है ना। ये करने के बाद ये आपका जो टैक्सोनॉमीज है ना, ये इंपॉर्टेंट रहता है, जिससे आपकी जितनी कैटेगरीज हैं या प्रोडक्ट कैटेगरीज हैं वो सब भी साइट मैप में आ जाएं। देन सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि अभी ये बैकएंड में आपके वेबसाइट के लिए एक साइट मैप जनरेट कर देगा जो कि आपका सारा काम करेगा। उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन, जैसे एसईओ जिसको हम बोलते हैं, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है, ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट ये ऑप्शन इनके ऑन है, जितना आपको ज़रूरत है ये दोनों ऑप्शन ऑन है, इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं आपको ऑन करने की, इसको ऐसे ही आप रहने दीजिए। आने के बाद अब यहाँ पे जाएंगे रेडी में, और रेडी में जाने के बाद अब देखिए सेटअप एडवांस्ड ऑप्शन, इस पर क्लिक कर सकते हैं हम। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपकी जो प्लगइन है, अब यहाँ पे आगे आपको प्रोसीड करने के लिए कहा जाएगा।
रोल मैनेजर है, क्या है रोल मैनेजर का काम क्या है? Role manager allow you to use WordPress roles to control which of your site users can have edit view access to Rank Math setting. मतलब आप चाहें तो रोल मैनेजर बता सकते हैं, अगर आपकी बड़ी बड़ा ग्रुप है, बहुत सारे लोग आपके यहाँ पे जॉब करते हैं, तो आप रोल असाइन कर सकते हैं कि इसकी सेटिंग्स में कौन लोग चेंज कर सकते हैं, कौन नहीं कर सकते हैं। बट इसका कोई मतलब नहीं है, स्किप सेटअप कर देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि अभी तो हम मान के चल रहे हैं कि आप इंडिविजुअल हो गए या बहुत छोटे ऑर्गेनाइजेशन हो, क्योंकि अभी आप वेबसाइट बनाए ही नहीं हैं, लॉन्च कर रहे हैं बना करके, तो कोई मतलब नहीं है। फोर चार सौ चार जो एरर आती है, कई बार आपने देखा होगा 404 नॉट फाउंड की, आप मॉनिटर इसको ऑन कर दीजिए, तो अगर वेबसाइट पे आपका कोई 404 एरर आता है ना, तो ये आपको बता देगा। उसके बाद नीचे आते हैं, रीडायरेक्शन है, ऑन कर दीजिए। जब भी कोई यूआरएल में फॉल्ट आएगी, किसी पेज में प्रॉब्लम आएगी, तो ये रिडायरेक्ट कर देगा उसको आपकी वेबसाइट पे। तो रिडायरेक्शन आप ऑन कर दें, ये दोनों ही ऑप्शन ऑन कर दें, आपके लिए बेटर रहेगा। वैसे कोई 404 एरर आप में नहीं आएगी क्योंकि आपने अच्छे से बनाया है, कोई बेकार प्लगइन हमने यूज नहीं की है। उसके बाद आने पे यहाँ पे स्कीमा टाइप इसको ऑन रहने देंगे। यहाँ पे जाने के बाद ये आर्टिकल्स और ये सारी चीज़ें पूछी जा रही हैं, इनको कोई मतलब नहीं, आप इसको स्किप सेटअप कर दीजिए, ठीक है ना। स्कीमा मार्कअप का कोई मतलब नहीं है, ऑन रखते हैं बस। इतना करने के बाद आप अपने wordpress डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे यहीं पे नीचे आने पे रैंक मैथ एसईओ का ऑप्शन शॉर्टकट बन जाएगा। सेम इसी पेज को हम प्लगइन में जाके, ऑल प्लगइन इंस्टॉल प्लगइन में जाके वहां से भी एक्सेस कर सकते हैं सेटिंग में। हम ये क्या है, ये लोग शॉर्टकट बना देते हैं जिससे आपको बार बार प्लगइन ऑप्शन में ना जाना पड़े। अब ये रैंक मैथ में हम आ चुके हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको प्रो वर्जन बिल्कुल नहीं लेना है। आप देखो 404 ऑन है, बिल्कुल ऑन है, एआई सेटिंग भी ऑन है। उसके बाद नीचे आप आइए, ये जितनी चीज़ें फ्री में हैं, चाहे वो स्टैंड इंडेक्सिंग हो, लिंक हो, लोकल एसईओ है, सारा ऑन है। आप देखिए woocommerce के लिए भी ऑन है। वेब स्टोरेज हम अभी कोई ब्लॉग वेब स्टोरेज तो बना नहीं रहे, नहीं तो हम इसको भी ऑन कर देंगे, अभी कोई मतलब नहीं है। देन जो चीज़ें प्रो में है उसमें प्रो का स्टिकर लगा है, खैर उससे आपको कोई मतलब नहीं है। इतना हो गया आपका ना। अब हम करेंगे क्या कि रैंक मैथ ने अपना काम कर दिया। आप एक बार wordpress डैशबोर्ड को रिफ्रेश कर दीजिए। रैंक मैथ ने आपकी वेबसाइट का साइट मैप बना लिया है। कैसे चेक होगा, हम चलेंगे रैंक मैथ एसईओ में और यहाँ पे आने के बाद नीचे देखिए साइट मैप सेटिंग है, इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पे हम क्लिक करेंगे हमारी वेबसाइट का साइट मैप यहाँ पे दिखाया जाएगा। आपकी जो वेबसाइट होगी उसका साइट मैप यहाँ पे दिखाया जाएगा, ठीक है ना। अगर इस साइट मैप पे आप क्लिक करें और इसको ओपन करें नेक्स्ट पेज में, तो आप ये देखेंगे कि ये एक सिंगल आपके साइट मैप का यूआरएल है, लेकिन यहाँ पे आप में जितने पेजेज हैं, पोस्ट है, प्रोडक्ट है, कैटेगरी है, प्रोडक्ट कार्ट है, सब यहाँ पे आ रहा है। इसीलिए साइट मैप का मतलब क्या होता है ना कि पूरा मैं आपका वेबसाइट जो है ना ये कंक्लूड कर लेता है अपने अंदर, और यही गूगल में इनपुट कराया जाता है, जिससे गूगल समझ पाए कि आपकी वेबसाइट में कितने पेजेज हैं, कितने पोस्ट हैं, कितने प्रोडक्ट हैं, सब कुछ समझ पाए और आपको जल्दी रैंक करा पाए। ठीक है ना। तो चलिए इसको बंद करते हैं। ये हमारा साइट मैप है। इतना करने के बाद अभी आपने क्या किया, प्लगइन इंस्टॉल किया, एक साइट मैप जनरेट कर दिया अपनी वेबसाइट का, इसलिए हमने प्लगइन इंस्टॉल किया है। ये प्लगइन एडवांस भी है, अभी इसके कुछ फायदे भी हैं, मैं आपको दिखाता हूं। ये आपका साइट मैप हो गया जो हमको गूगल में क्या करना है, देना है। अब गूगल को बताना तो पड़ेगा भैया हमारी वेबसाइट बन गई, अब रैंक कराओ। एक बात मैं आपको बता दूं, चलिए पहले इसको जब गूगल को हम देंगे, गूगल में इसको देने से पहले इस साइट मैप को आप याद रखिए कि जितनी भी आप लिस्टिंग्स कर रहे हैं, जितनी भी आप कैटेगरीज बना रहे हैं, जितने भी आप प्रोडक्ट्स लेके आ रहे हैं, सब में ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड यूज करें जिससे गूगल जल्दी आपको रैंक कर पाए। जैसे इस प्लगइन को इंस्टॉल करने के बाद अगर आप जाएं और अपने प्रोडक्ट में जाएं, ऑल प्रोडक्ट्स में, या आप नया प्रोडक्ट ऐड कर रहे हैं, लिस्टिंग कर रहे हैं, तो आप ऐड न्यू कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो ऑल प्रोडक्ट्स में जाएंगे। कुछ लोग मुझसे पूछ रहे हैं सर बल्क में लिस्टिंग कैसे करते हैं एक्सेल से, तो यहीं से करते हैं। एक्सपोर्ट करेंगे तो एक एक्सेल सीट एक्सपोर्ट हो जाएगी, उसमें सारी इंफॉर्मेशन भर के यूआरएल जो मीडिया में आप अपलोड करेंगे इमेजेस, उसका यूआरएल कॉमा लगा के वहां लिख करके और उसके बाद अगेन उसको इंपोर्ट कर देंगे। एक ही बार में आपकी सारी लिस्टिंग हो जाएगी। अगर आपको डिटेल में जानना है तो ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो उसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा कि ये एक्सेल सीट डाउनलोड करके एक ही बार में बल्क में हम लिस्टिंग्स कैसे कर पाते हैं। नीचे आइए, जब अपनी लिस्टिंग्स को हम लोग देखेंगे और रैंक मैथ हमने इंस्टॉल कर लिया है, अब हम एडिट में जाएं तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको नई दिखाई जा रही हैं, या ऐड न्यू प्रोडक्ट जब आप करेंगे फिर भी आपको कुछ चीज़ें नई दिखाई जाएंगी जो रैंक मैथ इंस्टॉल करने के पहले नहीं होंगी आपके पास। क्या नया दिखाया जाएगा? पहले तो यहाँ पे एसईओ स्कोर आपको दिखाया जाएगा। ये 100 नंबर टोटल होते हैं। कोशिश करिए, जरूरी नहीं है कि इसको 8 नंबर मिला है तो ये गूगल पे रैंक नहीं करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्टिमाइज करने की, जिससे आपका एसईओ स्कोर ज़्यादा से ज़्यादा हो पाए और आप गूगल पे जल्दी रैंक कर पाएँ। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, नीचे नीचे की तरफ आएंगे हम, नीचे की तरफ आने पे और नीचे आइए आप, जैसे ही आप रैंक मैथ इंस्टॉल करेंगे ना, सबसे नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाया जाता है फोकस कीवर्ड का। ये क्या है कि आपको ये बताना है इनको कि वो कौन-कौन से मेजर वर्ड हैं जिस पे ये प्रोडक्ट गूगल पे रैंक करना चाहिए, जिससे रैंक मैथ को हेल्प मिलती है गूगल को इनपुट देने में।
इसका जो स्कोर सिर्फ 8 क्यों है, इसलिए है क्योंकि ये गलतियां हम लोगों ने की हैं। गलतियां तो नहीं हैं, मतलब इनका ये कहना होता है कि यार ये चीज़ें फॉलो करो जिससे आपको ज़्यादा जल्दी रैंक करने में मदद मिले। ऐसे ही एडिशनल में जाएंगे, यहाँ टोटल डिटेल बता देता है कि क्या-क्या चीज़ें आपके लिए सही होंगी जिससे आप जल्दी रैंक कर पाएँ। जैसे मान लीजिए अभी यहाँ पे कोई फोकस कीवर्ड हमने नहीं लिखा हुआ है और ऊपर ये जो लिस्टिंग है ये कैंडल होल्डर की है, तो अगर हम यहाँ पे लिख दें कैंडल होल्डर, क्योंकि गूगल पे या कहीं भी ये सर्च किया जाएगा तो कैंडल होल्डर के नाम से सर्च किया जाएगा, और इंटर प्रेस कर दीजिएगा। जैसे ही आपने एक फोकस कीवर्ड लिखा, वो स्कोर जो 8 था वो 64 हो चुका है, क्योंकि कैंडल होल्डर एक बहुत अच्छा कीवर्ड है, गूगल पे इसके बहुत सारे सर्चेज हैं और ये हमने जो लिस्टिंग की है ये कैंडल होल्डर की है और यहाँ पे देखिए सब ग्रीन हो गए एक बार में। उसके बाद यहाँ पे क्या है, कह रहा कंटेंट जो है 393 वर्ड का है, एटलीस्ट 600 वर्ड का कंटेंट लिखिए। क्यों? जो कंटेंट है नीचे ये, ये डिस्क्रिप्शंस हैं या यहाँ पे है, इसमें कुछ और चीज़ें आप लिख सकते हैं चाहें तो, अदरवाइज कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। 50 के ऊपर रखने की कोशिश करिए आप स्कोर को, या 60 के ऊपर इनफ है आपके लिए। बाकी कुछ चीज़ें आप इनके हिसाब से इसमें कर सकते हैं तो ये और बढ़ जाएगा। तो ये option rank math plugin install करने के पहले नहीं आ रहा था, इसीलिए क्या है ना, रैंक मैथ आपके ecommerce पेजेस को ना और ऑप्टिमाइज कर देता है। आप इसकी हेल्प से फ्री में बिना कोई पैसा दिए हुए आप सब जान सकते हो कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, कितना स्कोर हम गेन पर कर पा रहे हैं, और यहाँ सब दिखता भी है कि कैसे वहाँ पे ये दिखाया जाएगा गूगल पे। इसीलिए जब आप लिस्टिंग करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड्स टाइटल में यूज करिए, डिस्क्रिप्शन में यूज करिए, बुलेट पॉइंट में यूज करिए, इमेजेस को रीनेम करके टाइटल का जो कीवर्ड है उसके नाम से आप यहाँ पे अपलोड करिए, आपको हेल्प मिलेगी, गूगल को भी हेल्प मिलती है आपके प्रोडक्ट को रैंक कराने में। ऐसे ही अगर आप कैटेगरीज में जाएं तो जब आप कैटेगरीज में जाएंगे तो कैटेगरीज में जाने पे जितनी कैटेगरीज हम बना रहे हैं, जितनी भी कैटेगरीज हम बनाते हैं, जैसे हमने बनाई है 3-4 कैटेगरीज, तो कैटेगरी के डिस्क्रिप्शन में कुछ 2-4 कीवर्ड और उसके रिलेटेड आप डाल दीजिए, जिससे गूगल को समझ में आए कि हाँ ये कैटेगरी आपने इसलिए बनाई है। जैसे मान लीजिए हमने बनाया है कैंडल होल्डर, तो अब कैंडल होल्डर में हमने पहले बना लिया है, तो आपको क्या करना है, आपको एडिट ऑप्शन में जाना है कैंडल होल्डर के। एडिट ऑप्शन में जाने के बाद ये सब कैटेगरी वगैरह कैसे बनती है, कैसे ऑप्टिमाइज होती है, ऑलरेडी हम आपको बता चुके हैं। यहाँ डिस्क्रिप्शन में आप आएंगे, यहाँ पे 2-4 आप कामा लगा के या कुछ 1-2 लाइन आप लिख दीजिए, जिससे गूगल को समझने में मदद मिले कि ये कैटेगरी आपने क्यों बनाई है, या सामने वाले बंदे जो देख रहे हैं कैटेगरी को उनको भी एक सिग्नल जाता है इससे। मतलब अपनी वेबसाइट को जितना कीवर्ड रिच आप बना पाएंगे उतना गूगल को बेहतर होता है आपकी वेबसाइट को रैंक कराने के लिए या रैंक करने के लिए, ठीक है ना।
इतना करने के बाद अब आप जब प्रोडक्ट करेंगे तो सारा फोकस कीवर्ड वगैरह आप डालेंगे, ऑप्टिमाइज कर लेंगे अपने पेजेस को या प्रोडक्ट्स को। अब फाइनली हमको गूगल को बताना है कि भाई ये वेबसाइट हमने बना ली है, इसको क्रॉल करिए आप और रैंक कराइए, ठीक है ना। उसके लिए हमको चाहिए होगा साइट मैप। तो फिर से हम जाते हैं अपनी प्लगइन में, प्लगइन में रैंक मैथ एसईओ ऑप्शन में जाएंगे, साइट मैप सेटिंग में जाएंगे और यहाँ से जो हमारा ये, अ, साइट मैप यूआरएल है इसको हम कॉपी करेंगे। बट सबसे पहले चलते हैं Google Search Console में और वहां पे कैसे हमको गूगल को बताना है ये बता, आपको मैं करके दिखाता हूं। आपको सर्च करना है Google Search Console अपने वेब ब्राउजर पे और सर्च करने के बाद आपको गूगल का ऊपर ही मिल जाएगा। सिंपली आपको Google Search Console टूल्स में क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको स्टार्ट नाउ का ऑप्शन दिखाया जाएगा, आपको स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्या है कि जिस जीमेल आईडी से आप अपनी वेबसाइट चला रहे हैं ऑब्वियसली वो लॉगिन होगी तो यहाँ पे शो होने लगेगा, नहीं है तो आप लॉगिन कर लीजिएगा, या दूसरी ईमेल आईडी पे आप सर्च कंसोल चलाना चाहते हैं तो दूसरी ईमेल आईडी आप यूज कर लीजिएगा। मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मुझसे पासवर्ड मांगा जा रहा है हमारा और वो पासवर्ड मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ एक बार। और अब हम Google Search Console पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे अब क्या है ना कि गूगल को बताना है कि यार मेरी वेबसाइट बन चुकी है, उसको रैंक कराओ। दो तरीके हैं, ऐसे तो कोई भी किसी जीमेल आईडी पे जाके किसी की वेबसाइट को वो उसमें सर्च कंसोल में इंटर कर देगा। तो गूगल को ये जानना होता है कि आप ही हैं उसके ओनर या नहीं हैं, मतलब वो वेबसाइट आपकी है या नहीं है, गूगल उसको पहले चेक करता है, ठीक है ना। कई ऑप्शन हैं, एक तो डोमेन नेम डायरेक्ट आप वेरीफाई करा सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा सबसे सिंपल ये है कि आप यहाँ पे जाइए, ये जो ऑप्शन है यूआरएल प्रीफिक्स वाला, ये आपको बहुत सिंपल पड़ेगा, ये हम इससे करके आपको दिखा देते हैं। यूआरएल प्रीफिक्स में जाने पे यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल कॉपी कर लेना है। तो यहाँ यूआरएल लिखने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चेकिंग वेरिफिकेशन करके आएगा। उसके बाद अब आपको क्या है कि आपको वेरीफाई करना है, मतलब गूगल को बताना है कि हाँ मैं ही इसका ओनर हूँ वेबसाइट का। तरीके कई हैं, सबसे सिंपल है ये पहला वाला एचटीएमएल टैग वाला। आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे आपको एक ये कोड की लाइन दिखाई जाएगी एचटीएमएल टैग की। सिंपली आप इसको कॉपी पे क्लिक कर लीजिएगा, ये कॉपी हो जाएगा। और इसको ला करके अपने wordpress वेबसाइट पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद रैंक मैथ एसईओ में आना है, जो प्लगइन है, जर्नल सेटिंग में जाना है। जर्नल सेटिंग में जाने के बाद वो जो हमने वहां से कॉपी किया है HTML code ownership verify करने के लिए, उसको कहाँ पे लाना है, वेब मास्टर टूल करके यहाँ पे आ रहा है, इस पे क्लिक करना है। और सबसे ऊपर ही है देखो Google Search Console है ना, Google Search Console, यहाँ पे उसको पेस्ट कर देना है।
जो आपने HTML tag copy किया है। इसका तरीका और भी होता है, कुछ लोग थीम एडिटर में जा करके सीधा हेड वाले पोर्शन में जाके इसको पेस्ट कर देते हैं, वो भी एक तरीका है। लेकिन हमने क्या है, रैंक मैथ एसईओ इंस्टॉल किया है तो बड़ी कोई दिक्कत नहीं है। Google Search Console के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है, तो सिंपली हम यहाँ पे इसको पेस्ट करेंगे। आप चाहें तो बिंग है, बाकी जितने भी सर्च इंजन है यहाँ सबका है, बट इंडिया में या अब्रॉड गूगल ही ज़्यादा पॉपुलर है, तो हम पहले गूगल पे ही अपनी वेबसाइट को रैंक कराने में आ, कोशिश करेंगे रैंक कराने की, और उसको रैंक कराएंगे। यहाँ कोड को कॉपी करने के बाद नीचे आएंगे और सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे, जिससे रैंक मैथ क्या करे कि गूगल के इस कोड को यहाँ पे हमारी वेबसाइट पे कॉपी कर ले, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको वापस आना है और यहाँ पे आने के बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई पे क्लिक करते ही कुछ आ, कुछ सेकंड के अंदर आपका ओनरशिप वेरीफाई हो जाएगा गूगल से, और जैसे ही वेरीफाई होगी आपके सामने Google Search Console का पेज ओपन होके आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आने के बाद सिंपली यहाँ पे साइट मैप का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और अपनी वेबसाइट का साइट मैप आपको कॉपी करना है। वेबसाइट आपकी ऑलरेडी यहाँ पे कॉपी रहेगी, तो सिंपली आपको अपनी वेबसाइट पे wordpress डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ पे आपके जो साइट मैप सेटिंग है, मीन्स यहाँ पे आएंगे रैंक मैथ प्लगइन में और यहाँ पे साइट मैप सेटिंग में जाएंगे, ऊपर ही आपको साइट मैप दिखाया जाता है। तो सिंपली जो वेबसाइट के यूआरएल के बाद वाला पोर्शन है साइट मैप डॉट एक्सएमएल वाला, इसको आपको लाना है और यहाँ पे कॉपी कर देना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे धीरे-धीरे यहाँ पे जैसे जितने पेजेस हैं वो डिस्कवर्ड हो जाएंगे और धीरे-धीरे वो सारे पेजेस पोस्ट आपके जो हैं वो गूगल पे रैंक करने लगेंगे, सक्सेस लिख के आ जाएगा और धीरे-धीरे वो सारी चीज़ें रैंक करने लगेंगी। फिर जैसे-जैसे आप अपनी वेबसाइट को अपडेट करते जाओगे वो रैंक मैथ के थ्रू गूगल के पास जाता जाएगा और आपकी वेबसाइट इंडेक्स होने लगेगी। यहाँ पे सारी रिपोर्ट्स आप देख सकते हैं, परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि कितना ट्रैफिक आ रहा है, नहीं आ रहा है, कितने लोगों को इंप्रेशन जा रहा है। तुरंत जैसे ही रैंक करेगा अगले कुछ घंटों में आपको ये सब यहाँ पे दिखाई जाने लगेगा। आप यहाँ से देख सकते हैं और अपनी वेबसाइट को और अच्छे से ऑप्टिमाइज करके इन ट्रैफिक्स को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.